हेलो दोस्तों, Online Study Point में आपका स्वागत है। और आज की जो हमारी वीडियो है Current Affairs की एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट द अटल टनल, जिसका जो है कल ही हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा इनॉग्रेशन किया गया है। सो, आने वाले एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। तो इसको सारे डायमेंशन से, सारे ही फैक्ट्स के साथ हम इसको कवर करेंगे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। सो वीडियो को पूरा देखिएगा, अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा हमारा जो मोबाइल ऐप है वो भी लॉन्च हो चुका है, जिसमें अभी कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही थी, बट अब आप देख सकते हैं इशू रिजॉल्व हो गया है, जहाँ पे आपको डेली के quiz, free PDF, mock test, OSP notes, audio सब कुछ मिल जाएगा। इसके अलावा जो revision of old Current Affairs है दिसंबर 2019 से लेके अगस्त 2020 तक का मॉर्निंग में एट एम आपको वहाँ पर उसका क्विज मिल जाएगा, ठीक है। और सब्जेक्टिव नोट्स भी आपको मिल जाएंगे। सो देर मत कीजिए, जल्दी से जाके एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। देखते हैं पहला क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में अटल सुरंग स्थित है? तो अटल टनल जिसकी हम बात कर रहे हैं किस राज्य में है? तो it is situated in the Himachal Pradesh, ठीक है। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल तो शिमला एंड धर्मशाला, ठीक है। और यहाँ के जो सीएम हैं वो कौन है? तो सीएम है यहाँ के जयराम ठाकुर और जो गवर्नर हैं वो हैं बंडारू दत्तात्रेय। किसके नाम पर अटल सुरंग का नाम रखा गया है? तो हमारे देश के जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रहे हैं मिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी, उन्हीं के नाम पर जो है अटल सुरंग का नाम रखा गया है। अटल सुरंग का उद्घाटन कब हुआ? तो 3 अक्टूबर सन 2020 को अटल सुरंग का उद्घाटन हमारे prime minister mister Narendra Modi के द्वारा किया गया है। कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में सिचुएटेड है। और किसके नाम पर इसका नाम रखा गया है? तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। अटल सुरंग का निर्माण किसने किया? तो अटल सुरंग का जो निर्माण है वो किया गया है बीआरओ के द्वारा। बीआरओ क्या है? तो देखिए इसका फुल फॉर्म हम देख लेते हैं, border road organisation. Border road organisation establish हुआ था 7 मई 1960 को। अध्यक्ष हैं इसके हरपाल सिंह और इसका जो हेडक्वार्टर है वो सिचुएटेड है न्यू दिल्ली में। तो अटल सुरंग का निर्माण बीआरओ के द्वारा किया गया है। बीआरओ स्टैब्लिश किया गया था 7 मई 1960 को, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और अध्यक्ष जो है वो हरपाल सिंह हैं।
अटल सुरंग, जो कि दुनिया की सबसे लंबी सुरंग, उसको बनाने में कितने करोड़ का खर्च आया है? तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? तैंतीस सौ करोड़ का खर्च जो है इसको बनाने में आया है। ओके, ये देख सकते हैं आप इसकी इमेज। और फ्रेंड्स, जो हमारी last six month current affairs की जो PDF है वो भी लॉन्च हो चुकी है। सभी आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अगर अभी तक आपने परचेज नहीं की है तो जाकर के जल्दी से परचेस कर लीजिए। अटल सुरंग का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो मैंने आपको बताया 3 अक्टूबर 2020 को अटल सुरंग, जो कि हिमाचल प्रदेश में सिचुएटेड है, उसका उद्घाटन हमारे देश के प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया है। ये आप इमेज देख सकते हैं। मैं कोशिश करूंगी इस वीडियो में ही आपको सारे के सारे क्वेश्चंस याद हो जाएं। अटल सुरंग निम्न में से किसे जोड़ेगा? तो जो अटल सुरंग है वो मनाली को जोड़ेगा लाहौल स्पीति से। ठीक है, अटल सुरंग हमने डिस्कस कर ली, कहाँ सिचुएटेड है? हिमाचल प्रदेश में है। किसके नाम पर इसका नाम रखा गया है? तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर रखा गया है। और किसके द्वारा निर्माण हुआ? तो बीआरओ के द्वारा निर्माण किया गया है। किसने इनॉग्रेट किया? तो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया है। कब किया है? तो 3 अक्टूबर सन 2020 को। किसने अटल सुरंग की आधारशिला रखी थी? तो देखिए, अटल सुरंग की जो आधारशिला रखी गई थी वो अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा रखी गई थी, इसीलिए जो है इसका नाम क्या रखा गया है? अटल सुरंग, अटल टनल रखा गया है। अटल सुरंग किस दर्रे में स्थित है? तो अटल सुरंग जो है वो स्थित है रोहतांग दर्रे में, और इसका जो पुराना नाम है हम बात करें वो क्या है? रोहतांग टनल, क्योंकि रोहतांग पास में ही सिचुएटेड ही, इस वजह से इसका जो नाम है पिछला वो क्या था? रोहतांग टनल था, और अब जो है इसका नाम क्या है? अटल टनल है। ठीक है, दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग का नाम, नाम क्या है? तो जो अटल सुरंग है वो दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग बन गई है। अटल सुरंग दुनिया की सबसे लंबी जो बनी है उसकी लंबाई कितनी है? तो उसकी जो लंबाई है वो है 9.02 किलोमीटर। अटल सुरंग से पहले भारत की सबसे लंबी सुरंग कौन सी थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है जवाहर सुरंग, और लंबाई थी इसकी 285 किलोमीटर। इतना आपको यहाँ से याद रखना है। जवाहर सुरंग किस दर्रे में स्थित है? तो जवाहर सुरंग जो है स्थित है बनिहाल दर्रे में, और अटल सुरंग, अटल टनल किस में है? अटल सुरंग किस में है? तो रोहतांग दर्रे में। जवाहर सुरंग कहाँ पर स्थित है? तो जवाहर सुरंग जो है हमारी यूटी जम्मू एंड कश्मीर में सिचुएटेड है। अटल सुरंग जो कि दुनिया से सबसे लंबी, दुनिया की सबसे लंबी सुरंग बन गई है, समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर स्थित है? तो समुद्र तल से जो इसकी ऊंचाई है वो कितनी है? 3000 मीटर।
किस पर्वत श्रेणी में अटल सुरंग का निर्माण हुआ है? तो आंसर है इसका पीर पंजाल श्रेणी। कौन से दर्रे में है, कौन से पास में है? तो रोहतांग दर्रे में है। कौन से स्टेट में है? तो हिमाचल प्रदेश में है। किसने इनॉग्रेशन किया? तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया। किसने आधारशिला रखी है इसकी? तो अटल बिहारी वाजपेयी जी के द्वारा आधारशिला रखी गई। इनॉग्रेशन कब किया? तीन अक्टूबर सन 2020 को। अटल सुरंग का दक्षिणी हिस्सा मनाली से कितने किलोमीटर दूर पर तथा समुद्र से कितने मीटर की ऊंचाई पर स्थित है? तो हम बात करें इसका दक्षिणी हिस्से की बात हो रही है तो ये जो है मनाली से 25 किलोमीटर दूरी पर स्थित है और समुद्री तल से जो है 3060 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। अटल सुरंग का उत्तरी हिस्सा, ठीक है, लाहौल स्पीति समुद्र तल से कितने मीटर की ऊंचाई पर स्थित है? तो सही आंसर है इसका तीन हज़ार इकहत्तर मीटर। अटल सुरंग से मनाली और लेह के बीच की दूरी कितने किलोमीटर तक कम हो जाएगी? तो ये जो है लगभग छियालीस किलोमीटर, लगभग पाँच से चार से पाँच घंटे का समय जो है कम लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अटल सुरंग का आकार आकार कैसा है? तो इसका जो आकार है वो है घोड़े की नाल जैसा। तो सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि अटल सुरंग से बनते हैं हमने डिस्कस कर लिए हैं। किस स्टेट में? हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। इसके बाद आ, हम बात करें हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने इनॉग्रेट किया है तीन अक्टूबर सन 2020 को। आधारशिला रखी थी अटल बिहारी वाजपेयी जी ने, उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है और बीआरओ के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। सो गाइज ये जो थी हमारी आज की वीडियो थी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपने अभी तक हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो जाकर के डाउनलोड कर लीजिए। हमारा जो चैनल है फाइव मिनट जी के, उस पर आपको बहुत इंपॉर्टेंट फाइव मिनट्स की रिवीजन क्लास मिल जाएंगे, तो जाकर के सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.